हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल लॉ स्टडी 2020 में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Legal Notice क्या होता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। कोई प्रश्न हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑन करके रखिए, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपडेट करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में। Legal Notice का अर्थ है अपने प्रतिद्वंदी को किसी भी प्रकार के क्लेम, चेतावनी या फिर अपनी इच्छा अनुसार कोई शर्त मानने की एक प्रकार के कानूनी। आपके प्रतिद्वंदी ने आपकी इच्छा अनुसार आपका कहना नहीं किया तो आप उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर देंगे, इसलिए वो आपकी शर्तों को मान ले। दूसरे शब्दों में हम इसे सिविल थ्रेट भी कह सकते हैं। Legal Notice में हम अपने प्रतिद्वंदी को ये बताते हैं कि उससे हमें क्या नुकसान हुआ है या क्या हो सकता है, और उस गलती को सुधारने के लिए उसे हमारी शर्तें माननी होंगी जो कि उस नोटिस में लिखी जाती हैं, तथा उन शर्तों को मानने की समय सीमा भी लिखी जाती है कि अगर इस दिए गए समय में शर्तों के अनुसार कार्य नहीं किया तो कानूनी कार्रवाई कर दी जाएगी, और दी गई समय सीमा के बाद आप कानूनी कार्रवाई करने के लिए स्वतंत्र होते हैं। Legal Notice कब, किसे और क्यों भेजना चाहिए? जब भी आपको लगे कि किसी ने आपके साथ गलत किया है, आप उसे Legal Notice भेज सकते हैं। किसी भी प्रकार के सिविल रंग के लिए आपको पहले Legal Notice भेजना ज़रूरी होता है, जैसे कि आपको किसी से बकाया पैसा लेना है या फिर किसी ने आपको कोई नुकसान पहुंचा दिया है, फिर आपका या फिर आपका चेक बाउंस हो गया है, या आपकी किसी ने अवमानना या बेइज्जती की है, जिससे आप पहले Legal Notice भेजते हैं। पर इससे अलावा आप किसी व्यक्ति, समूह, कंपनी, समिति, सरकारी या गैर सरकारी विभाग को Legal Notice किसी भी बात के लिए भेज सकते हैं, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप उस व्यक्ति या संस्था से प्रभावित हुए हों या हो सकते हों। फिर आप उसे अपनी शर्तों पर कार्रवाई करने के लिए कहते हैं। कुछ कानूनी कार्रवाई के लिए तो Legal Notice ज़रूरी होती है, जैसे इसकी cheque bounce, case, civil suit और अवमानना केस इत्यादि। तो दोस्तों, आपके वीडियो कैसा लगा है? अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और जो हमारे नए दोस्त वीडियो को देख रहे हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you दोस्तों।